स्टूडेंट्स, मैं किशन कुमार भारद्वाज आप लोगों के चैनल में नॉलेज पावर में वेलकम करता हूँ। आज क्लास टेंथ के chemistry के लेक्चर नंबर फर्स्ट में हम लोग पढ़ेंगे केमिकल रिएक्शंस। केमिकल रिएक्शंस हैं क्या? देखिए, जो केमिकल रिएक्शंस होता है ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें या एक या एक से अधिक पदार्थ जो है आपस में क्रिया करके एक भिन्न गुणधर्म वाला यानी दूसरे गुण वाला क्या करते हैं, पदार्थ बनाते हैं। यही क्या कहलाता है, रासायनिक अभिक्रिया कहलाता है, जैसा कि मैंने आपको परिभाषा में बताया हुआ है। अब इसके यदि एग्जाम्पल्स की बात करें, एग्जाम्पल्स है क्या? देखिए, जो इसका एग्जाम्पल है, जैसे आप लोग पढ़े होंगे प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण में पौधे क्या करते हैं, सनलाइट का यूज करते हैं और पौधे जड़ों की सहायता से खनिज लवण लेते हैं, एटमॉस्फेयर से हवा को यूज करते हैं, पत्तियों के माध्यम से क्या करते हैं, भोजन बनाते हैं, रंग रूप इन सब का बदल देते हैं, फल के रूप में देते हैं। तो ये क्या है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। ये क्या है, एक रासायनिक अभिक्रिया है। आपने इसका एक इक्वेशन भी देखा होगा बायो के, बायो में आपने पढ़ा होगा। मानव मानव जो भोजन ग्रहण करता है उसका पचना भी एक क्या है, रासायनिक अभिक्रिया है। शरीर द्वारा पचे हुए भोजन का जो अवशोषण होता है वो भी रासायनिक अभिक्रिया है। श्वसन जो है ये भी रासायनिक अभिक्रिया है। अब कोई रासायनिक अभिक्रिया होती है तो हम इसको पहचानेंगे कैसे, क्या प्रेक्षण करेंगे? तो कुछ मैंने आपको प्रेक्षण बताए हुए हैं, इसको देख लीजिए। जैसे अवस्था में परिवर्तन हो सकता है, जो अभिक्रिया हुई है पदार्थों के अवस्था में परिवर्तन हो सकता है, रंग में परिवर्तन हो सकता है, गैसों का उत्सर्जन हो सकता है, उनके तापमान में परिवर्तन हो सकता है। ये जरूरी नहीं कि सब एक साथ हों, कुछ न कुछ परिवर्तन होंगे ही इनमें से। अब देखिए, जब रासायनिक अभिक्रिया होती है तो इन रासायनिक अभिक्रियाओं को हम एक इक्वेशन के माध्यम से प्रदर्शित करते हैं। उस इक्वेशन को हम बोलते हैं रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण क्या होता है? तो जब कोई रासायनिक अभिक्रिया होती है तो उसमें कुछ पदार्थ भाग लेते हैं, कुछ पदार्थ फिर बनते हैं भाग अभिक्रिया होने के बाद। तो जो पदार्थ भाग लेते हैं उनको अभिकारक कहते हैं, आपने पढ़ा होगा। और अभिक्रिया के फलस्वरूप जो पदार्थ बनते हैं उनको हम क्या करते हैं, उत्पाद, प्रोडक्ट बोलते हैं। अभिकारक को इंग्लिश में रिएक्टेंट बोलते हैं और उत्पाद को क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट बोलते हैं। तो जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों एवं बनने वाले उत्पादों या प्रतीकों, उत्पादों को प्रतीकों या सूत्रों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, समीकरण कहते हैं। ओके स्टूडेंट, जैसे यदि हम एग्जाम्पल्स में देखना चाहें तो एग्जाम्पल्स में देख सकते हैं, जैसे मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, ये दोनों क्या कहलाएँगे? अभिकारक। अभिकारकों को हमेशा हम एरो के लेफ्ट साइड में लिखते हैं, एरो के कह सकते हैं टेल साइड में, लेफ्ट क्या टेल साइड में, पूंछ की तरफ। और ये जो एरो खींचा गया है, एरो के हेड की तरफ जो प्रोडक्ट बनता है उसे लिखा जाता है। जैसे मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, इसको हम क्या बोलेंगे? उत्पाद बोलेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्या है? एक शब्द अभिक्रिया है। शब्द अभिक्रिया को यदि हम समीकरण में लिखना चाहें, देखिए शब्द कह सकते हैं शब्दों का समीकरण। देखिए मैग्नीशियम का सिंबल, ऑक्सीजन का सिंबल, ये दोनों रिएक्टेंट हुए, रिएक्शन किए, क्या बनाया? मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसको बैलेंस कर दिया। अब देखिए कोई भी समीकरण जो होता है, रासायनिक अभिक्रिया होती है तो ज़रूरी नहीं है कि वो संतुलित ही हो, हमको उसे संतुलित करना पड़ता है। जो असंतुलित समीकरण होता है उसे कंकाली समीकरण भी कहा जाता है। तो जि, जिस तरह से कंकाली समीकरण, जो कंकाल होता है मानव के शरीर का कंकाल, वो पूरी तरह से कंप्लीटेड नहीं होता है, उसी तरह से कंकाली समीकरण पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है। इसलिए हमको असंतुलित समीकरण को क्या करना होता है? संतुलित करना होता है। क्यों हम ऐसा कहते हैं? तो आपने पढ़ा होगा द्रव्यमान संरक्षण का नियम नाइन्थ में, दो नि, दो नियम थे वहाँ पर, तो आपने द्रव्यमान संरक्षण का नियम पढ़ा होगा, जिसमें क्या बताया गया था? किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के उत्पादों का कुल द्रव्यमान अभिकारक तत्वों के कुल द्रव्यमान के क्या होता है? बराबर होता है। यानी द्रव्यमान संरक्षण का नियम, यानी जितना अभि अभि अभी कह सकते हैं अभिकारक में तत्वों का द्रव्यमान था उतना ही उत्पादों का द्रव्यमान होना चाहिए, तभी तो समीकरण क्या है? सही है। इसलिए हमको समीकरण को संतुलित करना क्या है? जरूरी है। कुछ सिंबल्स हैं, हम लोग देख लेते हैं। जैसे सॉलिड पदार्थ है तो उसके लिए हम यस लगाते हैं, लिक्विड है तो उसके लिए यल लगाते हैं, गैस है तो जी लगाते हैं, और गैसीय उत्पाद मतलब जो प्रोडक्ट बन रहा है, जैसे अभिकारक या कोई भी चीज़ है अगर वो सॉलिड है तो इस तरह से, लिक्विड है तो इस तरह सिंबलाइज करते हैं ब्रैकेट में करके, गैस है तो ब्रैकेट में इस तरह से। आपको अभी अभी आगे एग्जांपल्स में मिलेंगे। जैसे यदि उत्पाद में कोई गैस बन रहा है तो गैसीय पदार्थ है तो उसके सामने हम इस तरह का एरो लगाते हैं। और कोई अविलेय पदार्थ है, जैसे अभिक्रिया के बाद जो है कोई पदार्थ ऐसा प्राप्त हुआ जो अविलेय है, मतलब घुला नहीं है, विलेय पदार्थ में भी अविलेय है, वो घुला नहीं है, है ना, तो उसे हम इस तरह से दिखाते हैं एरो नीचे। और कुछ कोई जलीय विलयन है तो उसको हम एक्वियस बोलते हैं, तो ए क्यू सार्ट सार्ट में दिखाते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो अगले लेक्चर में फिर से मिलेंगे।